Good morning students, I am Imam sir and today I will teach you your new book in which the first lesson is The Velveteen Rabbit. The Velveteen Rabbit एक खरगोश की कहानी है। मैं सबसे पहले ये बात बता दूं आप लोगों को कि ये पूरी कहानी मैं आपको इंग्लिश में नहीं बता सकता, समझने में दिक्कत होगी और ना ही इंग्लिश में लाइन बाई लाइन में पढ़ाकर एक्सप्लेन कर सकता हूँ। इसलिए वीडियो के माध्यम से, वीडियो के ज़रिए मैं इसका पूरा समरी आपको हिंदी में अच्छा से कह दूँगा ताकि आप उसे समझ जाएं। मैं क्वेश्चन आंसर भी इसका करा दूंगा, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। अगर कोई दिक्कत होगी तो आप मोबाइल पे फ़ोन कर सकते हैं मेरे, मैं उसको डील कर दूंगा। सबसे पहले हम कहानी के राइटर के बारे में जानते हैं और फिर उसके कैरेक्टर के बारे में जानेंगे। आइए राइटर के बारे में जानते हैं। द वेलवेटीन रैबिट, इसकी जो राइटर हैं वो एक लेडी हैं जिनका नाम है मर्जरी विलियम्स, जो 1881 में पैदा हुई थी और 1944 में मर गई। ये लंदन में उनका जन्म हुआ था। वो एक इंग्लिश अमेरिकन ऑथर थी और ये चिल्ड्रंस बुक के लिए काफ़ी पॉपुलर थी। 19 साल के उम्र में ये एक प्रोफेशनल राइटर बन चुकी थी और 41 साल की उम्र में उन्होंने जो लास्टिंग फेम पाया, यानी इत ऐसी शोहरत पाई जो शायद ख़त्म ना हो सके, यानी इस लिटरेचर की दुनिया में वो अमर हो गई। कहा जाता है कि उन्होंने ऐसी चीज़ दी अपने राइटिंग के ज़रिए जो उनका बेस्ट नोन वर्क माना जाता है और वो कहानी आपके सामने है, द वेलवेटीन रैबिट। अब हम कहानी को देख, कैरेक्टर को समझ लेते हैं। इस कहानी के अंदर जो कैरेक्टर्स हैं उसमें मेन जो कैरेक्टर है, chief protagonist, main character, main hero, वो वेलवेटीन रैबिट है। उसी पर पूरी कहानी है। उसके बाद से इसमें एक लड़का है, फिर आंट्स अंकल भी हैं जो उस लड़के के आंट्स और अंकल्स हैं। उसी लड़के के पास ये वेलवेटीन रैबिट भी रहता है। तिमोथी ये खिलौना है, वेलवेटीन रैबिट भी खिलौना है। तिमोथी जो है वो एक वुडन लॉयन है, वो अपने आप को सरकार का हिस्सा समझता है। स्किन हॉर्स भी है इसमें। फिर एक नाना जो एक लेडी है, दरअसल वो एक नैनी है। चाइना डॉग यानी चीनी मिट्टी का कुत्ता। और कहानी के अंत में एक परी भी आती है। अब मैं कहानी को शुरू करूंगा, आप लोग गौर फरमाएंगे। वीडियो आपको तीन हिस्सा में मिलेगा, क्योंकि पूरा वीडियो एक ही बार में बनाना नामुमकिन है, यानी part one, part two, part three करके। अभी जो मैं बना रहा हूँ ये पार्ट वन है।
इस कहानी में है, एक मखमल का बना खरगोश था। शुरुआत में वो बहुत शानदार था। एक मोटा गोल मटोल गुदगुदा सा, जैसे एक खरगोश को होना चाहिए। उसकी चमड़ी भूरी ब्राउन और सफ़ेद वाइट थी। उसकी धागे से बनी मूछें भी थीं और उसके कानों में गुलाबी फीतों से बनी लकीरें भी थीं। यह मखमली खरगोश जो था, एक क्रिसमस के सुबह, यानी जो क्रिसमस पर्व होता है अंग्रेज़ों का, उस सुबह एक लड़के के जो गिफ्ट्स होते हैं उसी के ढेर पर पड़ा हुआ था। जो मैंने बताया कि कहानी के अंदर एक बॉय है, उसी बॉय का जन्मदिन था और उस मौके से उस पर्व के लिए जो उपहार आया था उसमें ये खरगोश था। बहरहाल हम आगे बढ़ते हैं। खरगोश की बहुत सारी खूबियाँ थीं। पंजों में एक सदाबहार पेड़ों की टहनी दबाए वह बड़ा सुंदर लग रहा था और बहुत सारे खिलौने थे उन खिलौनों के पास, जैसे कि मूंगफली और संतरे। एक खिलौना जो बिल्कुल गारी थी, लेकिन सबसे अच्छा खिलौना उनमें खरगोश था। रात में ये हुआ कि उस लड़के के अंकल और आंट्स यानी चाचा चाची खाने पर आए। उससे पहले वो लड़का उस खरगोश के साथ खूब खेला, लगभग दो घंटे तक खेला। नतीजा ये हुआ कि चाचा चाची जब आए खाने पर तो वो अपने साथ बहुत सारे खिलौने लाए थे और हर हर एक खिलौना एक पैकेट में था, डब्बे में था, लपेटे हुए था। हुआ ये कि बच्चा उन खिलौने के खोलने के चक्कर में, उन्हें देखने के चक्कर में, खेलने के चक्कर में अपने इस प्यारे से खरगोश को भूल गया। बहुत दिनों तक वह खरगोश खिलौना अलमारी में पड़ा रहा, कभी ज़मीन पर पड़ा रहता था, कभी किसी कोने में पड़ा रहता था, यानी किसी से उसको कोई मतलब नहीं था सिवाय उस बच्चे के। वह मखमल से बना था, इसलिए दूसरे खिलौने जो मशीन से बने थे, यानी उनमें बैटरी लगती थी, वो जलते थे, उन्हें चाबी दिया जाता था। इस छोटे से रैबिट को, मखमली खरगोश को कभी डांट देते थे, झिड़क देते थे, बड़ा हीन नज़रों से उसे देखते थे। इनमें से कुछ खिलौने नए होने की वजह से दूसरे खिलौने को भी बड़ी हीन भावना से देखते रहते थे। लेकिन वो खिलौने जो मशीनी थे, अपने आप को जिंदा मानते हैं। उन खिलौनों में एक नाव भी थी जो दो सालों से वहाँ पड़ी हुई थी। फिर भी वो पुराने होने की वजह से भी उसमें बहुत सारी खूबियाँ थी, चूँकि वो मतलब काफ़ी टेक्नोलॉजी में हाई फाई थी और वो पुरानी होने के बावजूद भी अपनी जो रस्सियों की डिजाइनिंग थी, उसमें जो रस्सियाँ लगाई गई थी, उसकी खूब डींग भी हाँकती थी वो, यानी अपनी तारीफ़ में जीती थी।
बहरहाल आगे बढ़ते हैं। इन खिलौनों में खरगोश यह दावा नहीं कर सक, कर सकता था कि वह बिल्कुल आधुनिक है, यानी जीवित है या नहीं है, क्योंकि उस बेचारे को इस बात का तो खबर ही नहीं था कि उसके जैसे हकीकत में भी कोई खरगोश होते हैं। आगे देखते हैं इस कहानी में क्या है। क्योंकि वह नहीं जानता था कि सचमुच में कोई खरगोश होता है, उससे लगता था कि सारे खिलौने उसी तरह के रुई और बुरादे के बने होते हैं। यहाँ तक कि एक लकड़ी का शेर, जो मैंने आपको कैरेक्टर में बताया था, जिसका नाम तिमोथी था, जिसे एक अपंग सिपाही ने बनाया था, अपने को इस तरह से पेश करता था, इतना ज़्यादा अपने आप को समझता था वो, उसका व्यवहार बड़ा ख़राब था इस रैबिट के प्रति। जैसे वो लगता था सरकार का अंग है, सरकार का सर, हाथ उसके सर सर पे है, किसी से ना डरता ना कुछ, बस अपनी सुपीरियरिटी शो करना चाहता था। इन सभी खिलौनों के बीच खरगोश अपने आप को साधारण समझता था, जैसे उसका कोई वैल्यू ही नहीं है। इन खिलौनों में एक खिलौना घोड़ा था जिसका नाम था स्किन हॉर्स, जो खरगोश के प्रति काफ़ी दया रखता था, उससे बड़ी मोहब्बत करता था, उससे समझाता भी था और मदद भी करता था। उस घोड़े ने सबसे ज़्यादा समय बिताया था उन सारे खिलौनों के बीच, जो नए खिलौने अभी आए थे और उनसे पहले जितने भी चाबी वाली, बैटरी वाली, रिमोट वाली खिलौने जो वहाँ पर थे, उन सबको वो देख चुका था। लेकिन उसका अनुमान था कि ये सब खिलौने हैं, जब इसकी मशीन ख़राब हो जाएगी तो ये सब बर्बाद हो जाएंगे। एक दिन खरगोश और घोड़ा एक साथ लेटे हुए थे, तो खरगोश ने पूछा, जीवित होना क्या होता है? जीवित होना क्या होता है? मीन्स व्हाट इज रियल. खिलौने के अंदर जब लाइट जलती है तब यह जीवित होता है, या खिलौनों के बाहर चाबी भरने वाला हैंडल होता है वह जीवित होता है। घोड़ा कहता है कि सजीव होने का मतलब यह नहीं कि तुम्हें कैसे बनाया गया है, बल्कि तुम्हारे साथ क्या होता है। अगर तुमसे कोई बहुत प्यार करे, न कि तुम्हारा इस्तेमाल केवल खेलने के लिए करे, तब तुम जिंदा हो, सजीव हो जाते हो। खरगोश फिर पूछता है, इसमें तकलीफ होती है? तो घोड़ा जवाब देता है, कभी कभी। घोड़ा यह भी बताता है कि लड़के के चचा ने उसे सजीव बनाया था और एक बार सजीव बन जाने के बाद कोई निर्जीव नहीं होता है। खरगोश सोचता है, इस जादू में काफ़ी समय है, यानी एक ऐसा वक्त आएगा कि मैं भी बिल्कुल जीवित हो जाऊंगा। बाकी की कहानी मैं आपको अगले वीडियो में बताता हूँ, लेक्चर नंबर टू में।